मुल्ला कट मुल्ला आतंगवादी इसको बाहर निकालो फैको पार्टी को उसके पक्ष में खड़ा होना चाहिए था पार्टी उतनी ताकत से नहीं खड़ी हुई है बीएस्प्यू उसके साथ में उससे बहतर तरीके से कॉंग्रस खड़ी है उसके साथ में वो जो 20 लाक आद चल लिए तुमारी दादागीरी चल लिए लोगतंतर का मजाक बना कर रखा है इन लोगों नहीं चाहते कि इस देश के अंदर है सी एश्टी ओबीसी मायनोर्टी के लोग सदन में बोलें वह अच्छे कपले पहने यह नसे में चूर हो गया हिंदूबादी लोग यह आर एस दूर नहीं कि आपसे पहले रोल पर मौम लिंचिंग होती थी अब पालियमेंट के अंदर भी अगर मौम लिंचिंग होने लगे तो बहुत बड़ी बात नहीं है यह लोगतंतर की हत्या है और सबसे बड़ी बात है कि इस भासा का इस्तमाल क्या गया है कि कोई सब्बे पुरुष भद्र पुरुष गली मुहले में इस भासा का इस्तमाल नहीं करता अगर हम लोग गली में हमारे सामने वाले से पड़ोसिस अगर हमारी लडाई हो जाए तो मेरे जैसा व्यक्ति मेर सामने अगर कोई मिसल्मान रहता है मेरी गली में कोई मुसल्मान रहता है तो मैं साथ उसके लिए इन सब्नों का प्रियोग नहीं कर सकूँ लोगत अन्तर में ऐसे ऑसे लोग जिनकी ऐसी भासा है गÃर समधणिड, ग΃र पालियमन्टरी जिन लोगों की भासा है जो अपने साथी सांसत को चुनने में 20 लाग लोग बोट करते हैं और जब 70% बोट होता है तो लगवाद 14 लाग लोग बोटिंग करते हैं उन 14 लाग लोगों के द्वारा चुने विए उन 20 लाग लोगों के द्वारा चुने विए पिर्ती निद्वत को पाल्यमेंट के अंदर नए संसत्थभवन के अंदर इस प्रकार है एक मुस्लिम संसत्थभवन को गाली देना मुल्ला कट मुल्ला आतंगवादी इसको बाहर निकालो फैको इस प्रकार की बहाँशा का इस्तमाल करना मैं समझता हूँ यह बीज़पी की ताना साहिए मैं समझता हूँ यह लोक्तंत्र की हत्या है और अभी तक उस सांसत पर कारवाई नहीं हुपाई है यह ठीक उसी प्रकार है जिस प्रकार इससे पहले बिरजभूसन को सरकार ने बचाने की कोशिस किये अभी वो इस मामले में भी ढूल मुल रपया अपना रहे हैं जबकि चाहिए यह था कि तत्काल प्रवाव से रमेज बुदूरी जो दक्षिन दिल्ली से सांसत है उनको पालियमेंट उनकी सदस्ता खतम करनी चाहिए थी उनको पालियमेंट बड़न करता है गली मुहले टपोरी वाली वाली भासे रिसिमाल करता है और एक खामोशी की साथ मेख़़ो करके तमासा देखती रहती है इससे यह सिद्ध होता है बीजदी के लिए ना तो लोकतंत्र महत्पुण हैं ना समिधान महत्पुण है और यह ना संसाद आया जिस एक तरफ देखा जाता है कि विपक्ष अगर सवाल करता है तो उनका सद्धिस्तर रद कर दी जाती है यहां सुटा में सद्धिन है वो सांसच जी उनके कोई कारवाई नहीं ही मैं वही कहा रहा हूँ मैंने वही बात दोह रहा ही मैं फिर उसको रिपीट कर देता हूँ कि अगर रमेज बिदूरी पर इस प्रकार की भासा का इस्तमाल करने पर मैंने कहा यह अकेले दानीस अली का मामला नहीं है यह अकेले दानीस अली की बेस्ती नहीं है यह उन बीस लाग वोटर्स की बेस्ती है जिन्होंने दानीस अली को चुना है ये लोक तंतर का मजाख है, ये डेमोकरिसी का मजाख है, आप क्या समझ रहो, कि वो 20 लाग लोट जो सुबह खाली पेट लेंड में लगते हैं, और बोट डालने के 6 बजे तक लेंड में लगते हैं, उस आदमी से पूछे कि लोक तंतर का क्या महत्त है, जिस आदमी को वो उन करके भेजाता है, 20 लाग लोगोंने क्या आप कहेंगे, सदन में खड़े हो करके, ये मुला है, कट मुला है, और ये क्या नामे आतंग वादी है, इसको चुप कर ये, इसको सदन से उठा करके बाहर भेंगी, तुमारी बदमासी चल लिए, तुमारी दादागी चल लोग तंतर का मजाग बना कर रखा हैं लोगोंने, ये लोग नहीं चाहतें किस देश के अंदर है, C, H, T, O, B, C, मायनोर्टी के लोग सदन में बोलें, वो अच्छे कपले पहनें, जिस परकार से शिडूलकाष्ट के लोगों के, अनसुचित जन जाती समाज के लोगों के, लोगों के मुपर पिसाब किया जा रहा है, उनके अच्छे कपले पहनने पर उनकी हत्कियां की जा रही है, उनकी मूचे रखने पर उनकी हत्कियां की जा रही है, घोडी पर चलने पर उनकी हत्कियां की जा रही है, अब सदन में जिस परकार का बरताब किया जा रहा है, य नसे में चूर हो गए हिंदूबादी लोग ये आरेसेस और आरेसेस के तमाम जो हिंदूबादी संग्ठाने इनके लिए ना समिधान मायने रखता है ना देश मायने रखता है ना देश का लोगतंतर मायने रखता है इन्होंने मजाग बना के रखा है ये चाहते हैं कि देश उनके सारे पर चले इस देश में सिर्फ एक मजब एक एक जाती एक संप्रदाय के लोग रहें जो भारते समिधान की खुब सूरती है वीदा पिपल ऑफ इंडिया यह उस लाइन को नश्ट कर देना चाहते हैं और यह कहिना कहीं चाहते हैं कि इस देश के अंदर उनकी तानास सरकार रूल कर रही है जो अब 2024 में चुनाफ होने वाला है तुमारी गर्दन दवा रखिये उन लोगों ने यह लोग मोदी जी की आंक के नीचे बैट करके जो देश वर में रूल कर रहे हैं जो सरकार चला रहे हैं इनके नुमाइंदे तुम्हें आतंगवादी भगोड़ करके चुना हैं लोग तंत्रिक तरीके से चुन करके आया है उसको मुला कटमुला आतंगवादी और तमाम तरीकी भासनाओं का इस्तमाल किया जाता है सरकार में बैट वे जुम्हेदार लोग नहीं बोलते हैं तो आप समझ लीजिए कि यह सरकार के सारे पर हो रहा है और इ किसी समाथ की खिलाब है ऐसी सरकार को इस देश के अंदर बने रहने का कोई अधिकार नहीं है दूसरी तरफ वाला काम मुलक पर में चल ला है अन्दा बांटे रेवडी फिर फिर अपने दे अब यह हमारी और आपकी जुम्मिदारी बनती है मैं इस्ट्रीम मीडिया जो बिख चुका है मैं इस्ट्रीम मीडिया जो किसी काम का नहीं बचा है अखवार सच बोलने सच लिखने से डर रहा है इस्ट्रीम मीडिया सच बोलने से डर रहा है यह ताकत है मुझे खुद का भी भरोसानी है कि कम मेरे साथ मौब लिंचिंग हो जाए, कम मेरे साथ चलते मेरे घरवा लोगों मुझे रोड से खुरचना पड़े, इस दौर में जिस दौर में इस एक रंग में इस मुलक को रखने की कोशिस की जा रही है, रंगने की कोशिस की जा रही है, उस दौर में सच बोलना, उस द पार्टी उतनी ताकत से नहीं खड़ी हुई है बीस्प्यूस के साथ में उससे बहतर तरीके से कॉंग्रेस खड़ी है उसके साथ में इसलिए नहीं बोल रहा हूं कि दानी सली के साथ जो हुआ है वह गलत हुआ है वह गहर समधानिक है और मेरे जैसे एक्टिबिस्ट की जुम मुठिवर लोग इस देश पर एक तरीके के जगंडा फैरा देना चाहते हैं इस तरंगे को अप मांदद कर रहे है और इस क्याना में समिधान को अप मांदद कर रहे ऐसे लोगों के खिलाब कानूनी कारवाई होनी चाहिए और अगर नहीं हुती है तो यह दुरभाःब पूर्ण है दो हजार चौबीस में जहां से रमेज भी दूरी चुनाब जीत करके आएं उसकी जनता को यह चाहिए कि ऐसे लोगों में सदन में बोर्ट ना दिया जाए ऐसे लोगों को हराना चाहिए धन्यवाद